किस प्रकार से या क्या विशेश ध्यान रख करके हम इस फिजी वाइरस का नियंतरन कर सकते हैं उसके बारे में आपको मैं कुछ जानकारी देना चाहता हूँ यह विशानु जैसा कि मैंने पहले कई वार बताया है एक पौधे से दूसरे पौधे में तेला या चेपा बाकी इसका भूरा रंग होता है तो इसके द्वारा फैलाए जाता है जब एक विशानु ग्रसित पौधे का रश चूश करके किसी स्वस्त पौधे में जाता है तो उसमें भी विशानु को फैला दिता है इसलिए जरूरी है कि जब हम पहुत साला की तयारी कर रहे हैं नर्सरी लगा रहे हैं तो उस समय इसका नियंतरन करें और इसके लिए आपको नर्सरी लगाने के 10 से 15 दिन बाद जब अच्छी तरह से बढ़वार हो जाती उसको ध्यान रखिए और कहीं पहुत साला में अगर आपको तेला या चेपा का प्रकूब दिखता है तो आप 3-4 दवाएं हैं जो की तेला को नियंतरन के लिए प्रयोग मिलाई जाती हैं उसमें टोकिन या ओसीन इसकी करीब 100 ग्राम मात्रा प्रती एकड परियाप्त होती है उसी तरह से प्रेक्स लीटर पानी लगता है एक एकड़ के लिए जब हम समान्य फसल में इसका छिड़काव करते हैं उसमें फसल की बाड़वार बहुत जादे हो जाती है आप अपनी आवसकता नुसार घुल बना लिए क्योंकि नरसरी में फसल की बाड़वार इतनी जादे नहीं होगी और मात वू नहीं लगेगा और तेला जब नहीं लगेगा तो यह विषाणू जो फिजी वाइरस है वो फइलेगा नहीं इस अंदर में मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि हमारे ब्याईनिकों ने यहां पर अध्यान किया और पाया कि जो दूब घास है सामा है सावा घ एक प्लांट हापर जो है सर्वाइब करता है तो आप से यह भी अनुरूद है कि आप अपनी नर्शरी के अगल वगल आज पास विल्कुल सफाई रखें खर्पतवार फ्री हो ताकि कोई इसको अल्टरनेटी होस्ट जो है न मिल सके तो मुझे उमीद है और विश्वास है कि आप इस बात का जरूर ध्यान रखेंगे और अपनी पौध की अच्छी तरह से देख रेक करेंगे ताकि फिजी विशानुस से आपको मुक्ति मिल सके बहुत बहुत धन्यवादी